स्वागत है आपका Rk Knowledge Electrical इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, Online test सीरीज शुरू कर रखी है, इसमें टेस्ट आठ अपन कंडक्ट करा चुके हैं। आज इस वीडियो में अपन Online test नंबर आठ के लिए विस्तृत चर्चा करेंगे, डिटेल क्वेश्चन पर उसका हल देखेंगे। जो दोस्तों जिन्होंने टेस्ट दिया है वो इस वीडियो को ज़रूर देखें और अपने आंसर का मिलान ज़रूर करें। जिन्होंने टेस्ट नहीं दिया है वो भी इस वीडियो को ज़रूर देखें, क्योंकि इस वीडियो में अपन कुल Electrician theory के टोटल पंद्रह क्वेश्चन हल करने वाले हैं, उन पर डिटेल बात करने वाले हैं और प्रत्येक प्रश्न का एक नंबर का है, जैसे कि आपको पता है। यहाँ पर अपन कुल पंद्रह क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे रिलेटेड कुछ अन्य बातें भी जानेंगे। तो यहाँ पर इस वीडियो में आपको कुल बीस से पच्चीस क्वेश्चन तैयार होने वाले हैं। दोस्तों, एक्सप्लेन करने का तरीका यदि पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। चलते हैं आगे फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर एक है, डीसी मोटर के आर्मेचर का प्रतिरोध मापने के लिए प्रयुक्त मीटर कौन सा होता है? दोस्तों बता दें कि डीसी मोटर का जो आर्मेचर होता है उसका प्रतिरोध बहुत कम होता है, यानी एक ओम से एक ओम के आसपास होता है या एक ओम कह सकते हैं। तो यहाँ पर जो मीटर अपन को दे रखे हैं उन पर बात करते हैं। पहला मीटर ऑप्शन में दे रखा है श्रेणी टाइप ओम मीटर है, उसके बाद में मेगर है, टेस्ट लैंप और शंट ओम मीटर। देखो टेस्ट लैंप तो कोई मीटर नहीं है, इससे कोई रेजिस्टेंस मेजर नहीं कर सकते, इसलिए ऑप्शन सी तो कैंसिल हो गया है। मेगर जो है ये मेगा ओम में रेजिस्टेंस मापता है, उच्च प्रतिरोध मापने के लिए प्रयोग करते हैं, इंसुलेशन रेजिस्टेंस मापता है, इसलिए इसे इंसुलेशन टेस्टर भी कहते हैं। तो ये हाई रेजिस्टेंस मापता है, जबकि आर्मेचर का प्रतिरोध बहुत कम होता है, इसलिए मेगर भी इसका आंसर नहीं होगा। अब बचे हैं अपने पास श्रेणी टाइप ओम मीटर और शंट टाइप ओम मीटर। देखो श्रेणी टाइप ओम मीटर जो है ये मध्यम से उच्च प्रतिरोध मापन के लिए प्रयोग होता है, जबकि शंट टाइप ओम मीटर जो है ये निम्न से मध्यम प्रतिरोध मापन के लिए प्रयोग होता है। यहाँ पर निम्न प्रतिरोध मेजर करना है तो निम्न प्रतिरोध मापन के लिए अपन शंट टाइप ओम मीटर का प्रयोग करेंगे। दोस्तों श्रेणी टाइप और शंट टाइप दोनों ही ओम मीटर के प्रकार होते हैं। इसमें अपन शंट टाइप ओम मीटर का प्रयोग करेंगे आर्मेचर का प्रतिरोध मेजर करने के लिए। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा option D, shunt type ohm meter. Next question पर चलते हैं। दो नंबर क्वेश्चन है, 220 वोल्ट की प्रत्यावर्ती वोल्टता का शिखर मान क्या होगा? दोस्तों यहाँ पर अपन से पीक वैल्यू पूछी गई है और ये जो 220 दे रखे हैं ये आरएमएस वैल्यू होती है। तो आरएमएस से अपन को पीक वैल्यू में जाना है। आरएमएस से पीक वैल्यू जाना है तो अपन क्या करेंगे, इसके लिए आपको क्या करना होता है, आरएमएस वैल्यू के अंदर भाग लगाना होता है। आरएमएस वैल्यू के अंदर भाग लगाना होता है 0.707 का। एक तरीका तो ये है। दूसरा तरीका आरएमएस से शिखर मान बनाने के लिए आप आरएमएस को यानी आरएमएस वैल्यू को गुणा कर सकते हैं रूट टू से। रूट दो से यदि आरएमएस वैल्यू को गुणा कर दिया जाए तो भी शिखर मान मिल जाता है। तो दो तरीके हैं, दोनों आप याद रख सकते हैं। इस क्वेश्चन के अनुसार देखें तो 220 है अपने पास, इसमें यदि अपन भाग लगाएंगे 0.707 का तो यहाँ पर अपने पास जो इनको हल करने पर जो आंसर आएगा वो आएगा लगभग 211 वोल्ट। इसलिए इसका क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। यानी यदि कोई 220 वोल्ट सप्लाई की प्रत्यावर्ती धारा है उसका शिखर मान जो है ये होगा 211 वोल्ट। तीन नंबर क्वेश्चन है, अनुनाद की अवस्था में आरएलसी परिपथ का शक्ति गुणांक क्या होता है? दोस्तों अनुनाद बोलते हैं रेजोनेंस सर्किट को, यानी रेजोनेंस की अवस्था में आरएलसी सर्किट, आरएलसी मतलब प्रतिरोध, इंडक्टर और कैपेसिटर परिपथ का पावर फैक्टर क्या होगा? देखो आरएलसी सर्किट जब होता है, आरएलसी सर्किट अनुनाद जब कहलाता है जब वहाँ पर अक्ष एल बराबर हो जाता है अक्ष सी के, यानी इंडक्टिव रिएक्टेंस बराबर हो जाता है कैपेसिटिव रिएक्टेंस के, वो परिपथ रेजोनेंस परिपथ यानी अनुनादी सर्किट कहलाते हैं। और इसके अंदर इंडक्टर और कैपेसिटर के गुण यदि समान हो गए हैं तो अब ये परिपथ जो है रजिस्टिव प्रकार का हो जाता है, यानी रजिस्टिव सर्किट की तरह बिहेव करता है। तो यहाँ पर रजिस्टिव सर्किट में पावर फैक्टर जो है वो इकाई होता है, शुद्ध रजिस्टिव सर्किट का पावर फैक्टर इकाई माना जाता है। तो यहाँ पर अनुनादी सर्किट जो है ये भी शुद्ध रजिस्टिव परिपथ की तरह ही कार्य करेगा, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, इकाई पावर फैक्टर होता है आरएलसी अनुनादी परिपथ का। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। चार नंबर क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, इसको ज़रूर ध्यान से आप समझिए। क्वेश्चन कह रहा है कि एक एसी 128 ट्रांजिस्टर में अक्षर ए का क्या संकेत करता है। दोस्तों ये एसी 128 जो लिखा हुआ है ये ट्रांजिस्टर की बॉडी पर अंकित किया हुआ वह मान होता है। जैसे ये कोई ट्रांजिस्टर है, इसकी बॉडी पर यहाँ पर लिखा हुआ है ए सी एक सौ अट्ठाईस। अभी अपन से ये पूछा गया है कि इस पर ये जो ए सी एक सौ अट्ठाईस लिखा हुआ है इसमें अक्षर ए का क्या मतलब होता है। दोस्तों सी का मतलब भी यानी दूसरे अक्षर का मतलब भी पूछा जा सकता है। तो अक्षर ए का मतलब जो होता है ये होता है कि ट्रांजिस्टर किस प्रकार के पदार्थ से बनाया गया है। और दूसरा जो अक्षर होता है वो कुछ भी हो सकता है। देखो पहला अक्षर ए हो सकता है, बी, सी और डी, इन चार में से कोई भी वो अक्षर हो सकता है। इनका सबका अलग-अलग कोड होता है, वो अपन बात करेंगे। दूसरे अक्षर के लिए भी पूछा जाता है। दूसरा अक्षर यदि पूछा जाए तो वो करता है वो ट्रांजिस्टर किस प्रकार का है, उसको किस टाइप से यूज किया जा रहा है, वो दूसरे अक्षर को बात बताता है। तो यहाँ पर ए अक्षर जो है ये बताता है कि ट्रांजिस्टर जो बना हुआ है वो मेटल जो है या वो जो, जो पदार्थ है वो जर्मेनियम है। और यदि बी, बी यदि लिखा हुआ है ट्रांजिस्टर के ऊपर, बी का मतलब होता है कि वह ट्रांजिस्टर सिलिकॉन पदार्थ से बना हुआ है। सी का मतलब इंडियम गैलियम होता है, डी का मतलब आर्सेनिक होता है। ये तो ये सी और डी तो ज़्यादा ऑप्शन में ज़्यादा नहीं दिए जाते हैं, ए और बी ज़्यादा मिलते हैं अपन को। तो ए और बी को आप ध्यान रखें। ए का मतलब है जर्मेनियम, बी का मतलब है यहाँ पर सिलिकॉन। तो यहाँ पर ए से पूछा गया है अपन को अक्सर ए क्या प्रदर्शित करता है, तो अक्सर ए जो है ये जर्मेनियम को बताता है, यानी यह ट्रांजिस्टर जर्मेनियम पदार्थ से बना हुआ है। पाँच नंबर क्वेश्चन है, डेल्टा में जुड़े तीन समान प्रतिरोधक की पावर खपत तीन किलोवाट हो तो समान आपूर्ति पर स्टार में शक्ति खपत कितनी होगी। दोस्तों कोई आप समझिए इसको कि कोई लोड है जो डेल्टा में जुड़ा हुआ है, जब वह डेल्टा में जुड़ा हुआ है तो वह तीन किलोवाट का पावर कंजप्शन करवा रहा है। अब यदि इसी लोड को समान वोल्टेज पर यदि स्टार में जोड़ दिया जाए तब इसका शक्ति खपत जो है ये कितने किलोवाट होगा, ये अपन से क्वेश्चन पूछा गया है। तो देखो दोस्तों मैं आपको बताऊं, यदि कोई थ्री फेज की मोटर होती है, यदि उसको स्टार में चलाते हैं और स्टार में मान लीजिए वह दस वोल्टेज या दस एम्पियर करंट ले रही है, तो वह जब उसको डेल्टा में परिवर्तित कर दिया जाता है तो वह तीन गुना करंट अधिक लेती है, यानी वह फिर तीस एम्पियर करंट लेने लग जाती है।
तो यहाँ पर जो पावर कंजप्शन होगा वो इस सीधे सीधे करंट के समानुपाती होगा। यानी यहाँ पर बताया गया है कि डेल्टा के अंदर कोई मोटर या कोई लोड तीन किलोवाट ले रहा है तो स्टार में कितना होगा। तो देखो डेल्टा में तीन गुना अधिक होता है, यानी स्टार में कितना हुआ होगा, एक यदि स्टार में हुआ कंजप्शन तभी तो डेल्टा के अंदर तीन किलोवाट हुआ होगा, यानी तीन गुना तभी होगा जब यहाँ पर एक किलोवाट पावर कंजप्शन स्टार में करवा रहा होगा। तो इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन एक, एक किलोवाट शक्ति खपत कराएगा स्टार कनेक्शन में। छः नंबर क्वेश्चन है, ट्रांसफॉर्मर में संपनर टेस्ट खालिस्तान के लिए किया जाता है। दोस्तों संपनर टेस्ट या बैक टू बैक टेस्ट जिसे कह सकते हैं, तो संपनर टेस्ट जो है ये दक्षता पता करने के लिए, ट्रांसफार्मर की एफिशिएंसी जानने के लिए ट्रांसफार्मर में संपनर टेस्ट किया जाता है। <clears throat> लो सती टेस्ट यानी आयरन लॉस पता करने के लिए ओपन सर्किट टेस्ट होता है, ताम्र सती पता करने के लिए शॉर्ट सर्किट टेस्ट होता है और तेल की नमी के लिए क्रेकल परीक्षण, एसिडिटी टेस्ट, ये इसमें आदि इसके टेस्ट होते हैं। तीन चार टेस्ट होते हैं तेल परीक्षण के लिए, तेल में नमी परीक्षण के लिए। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, दक्षता के लिए ट्रांसफार्मर में संपन्नर टेस्ट या बैक टू बैक टेस्ट किया जाता है। सात नंबर क्वेश्चन है, स्टार संयोजन में फेज वोल्टेज बराबर खालिस्तान इंटू लाइन वोल्टेज होता है। दोस्तों यहाँ पर स्टार कनेक्शन में पूछा गया है और स्टार कनेक्शन के अंदर लाइन वोल्टेज यानी वीएल बराबर होता है रूट तीन फेज वोल्टेज के वीपी के, इस प्रकार से। यहाँ पर पूछा गया है कि वीपी बराबर होगा किसके, लाइन वोल्टेज के गुणा में पूछा गया है। तो यहाँ पर ये इस प्रकार से हो जाएगा, यानी अपन से वीपी पूछा गया है, फेज वोल्टेज पूछा गया है, तो लाइन वोल्टेज जो है इसको भाग कर देंगे रूट थ्री से, रूट थ्री से भाग कर देंगे। अभी रूट थ्री का अपन से कोई इस प्रकार का कोई ऑप्शन नहीं है कि फेज वोल्टेज लाइन वोल्टेज के बराबर आ जाए, बटे में कोई ऑप्शन है नहीं, गुणा में पूछा गया है। तो ये गुणा में देखो यहाँ पर वी एल जो लिखा हुआ है, वी एल के अपॉन में रूट थ्री लिखा हुआ है। इस रूट थ्री को अपन इस प्रकार से भी लिख सकते हैं, ऊपर में एक लगा दें और नीचे में रूट थ्री लिख दें, इस प्रकार से इसको लिख सकते हैं। तो यहाँ पर यदि एक के अंदर आप रूट थ्री का भाग लगाओगे तो ये जो हल करने पर जो आंसर आता है वो आता है zero point five seven seven, zero point five seven seven आता है। अब इसको आप वी एल से गुणा करोगे zero point five seven seven से, तो वी पी बराबर वी एल हो जाएगा, ठीक है ना। तो इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी 0.577। देखिए फिर से देख लीजिए कैसे किया है मैंने। वीपी बराबर होता है V L upon root three के, ठीक है ना। रूट थ्री में इसका वी एल में भाग लगा दो, डायरेक्ट कर सकते हैं। यदि रूट थ्री ऑप्शन में इस प्रकार बटे में दिया हुआ होता तो अपन इसको डायरेक्ट कर सकते थे इस प्रकार से, लेकिन अभी अपन से गुणा में पूछा गया है, यहाँ पे देखिए गुणा में पूछा गया है कि गुणा लाइन वोल्टेज होगा, तो फिर अपन जीरो पॉइंट पाँच सात सात से इसको गुणा करेंगे तब भी जो है फेज वोल्टेज लाइन वोल्टेज के बराबर हो जाता है, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आठ नंबर क्वेश्चन है, शक्ति मापने की एक वाटमीटर विधि का उपयोग किया जाता है। शक्ति मापने की एक वाटमीटर विधि, देखो शक्ति मापने की तीन विधियां हैं, एक वाटमीटर, दो वाटमीटर और तीन वाटमीटर विधियां। इसमें अपन से पूछा गया है एक वाटमीटर विधि का प्रयोग किस लिए किया जाता है। ऑप्शन है केवल संतुलित स्टार या डेल्टा में, केवल असंतुलित स्टार या डेल्टा में, केवल संतुलित स्टार में, या फिर केवल संतुलित डेल्टा में। तो यहाँ पर एक वाटमीटर विधि जो है ये स्टार डेल्टा या स्टार या डेल्टा दोनों के लिए प्रयोग होती है, केवल संतुलित के लिए, इसलिए ऑप्शन एक नंबर इसका सही हो जाएगा, केवल संतुलित स्टार या फिर डेल्टा दोनों में से कोई से भी कनेक्शन के ऊपर एक वाटमीटर विधि का प्रयोग किया जा सकता है। अगला क्वेश्चन है नौ नंबर क्वेश्चन है, दो कथन बता रखे हैं इसमें। कथन एक है स्टार में लाइन वोल्टेज बराबर फेज वोल्टेज होता है। कथन एक है स्टार में लाइन वोल्टेज यानी वीएल बराबर वीपी होता है। दूसरा कथन है डेल्टा कनेक्शन में लाइन धारा यानी आईएल बराबर होता है फेज धारा के। तो ये कथन कैसे हैं, दोनों सही है, दोनों गलत है, केवल एक सही है या फिर केवल दूसरा सही है। यहाँ पर ये दोनों कथन गलत है क्योंकि स्टार के अंदर आप देखोगे यदि स्टार कनेक्शन के अंदर लाइन वोल्टेज तथा फेज वोल्टेज बराबर नहीं होते हैं, जबकि लाइन धारा और फेज धारा जो है वो स्टार में बराबर होती है। जबकि डेल्टा के अंदर लाइन धारा और फेज धारा बराबर नहीं होते, वहाँ पर लाइन वोल्टेज और फेज वोल्टेज बराबर होते हैं। यानी ये अगर उल्टा दिया हुआ होता तो अपन इसको सही कर सकते थे, दोनों सही थे, लेकिन इसमें इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, दोनों कथन गलत है। दस नंबर क्वेश्चन है, मापी यंत्रों की रेंज बढ़ाने हेतु प्रयुक्त किया जाता है। मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट जो होते हैं उनकी यदि रेंज अपन को बढ़ानी है तो किसका प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन है ए है शंट लगाया जाता है, मल्टीप्लायर लगाया जाता है, या फिर सीटी एंड पीटी लगाया जाता है। सीटी और पीटी इंस्ट्रूमेंट ट्रांसफार्मर के प्रकार है। मल्टीप्लायर जो है वो वोल्टमीटर की रेंज बढ़ाने के लिए प्रयोग करते हैं। शंट जो है ये एम्पेयर मीटर की रेंज बढ़ाने के लिए प्रयोग करते हैं। तो तीनों ही इसके अंदर रेंज बढ़ाने वाले उपकरण है, तो इसलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उपयोग सभी के द्वारा मापी यंत्रों की रेंज बढ़ाई जा सकती है।
ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, एक वोल्टमीटर में मल्टीप्लायर और मापी की कॉइल संयोजित होती है, यानी कोई मीटर है उसकी कॉइल इस प्रकार से है, ये मीटर की कॉइल है। अब देखो मल्टीप्लायर है तो वोल्टमीटर के साथ में लगेगा और वोल्टमीटर की रेंज बढ़ाने के लिए मल्टीप्लायर को मापी के श्रेणी क्रम में लगाना होता है, यानी जो मल्टीप्लायर है उसको इस मीटर के इस जगह अपन ऐड करेंगे तब मापी की रेंज बढ़ेगी, वोल्टमीटर की रेंज बढ़ेगी। तो ये दोनों देखिए किस क्रम में हो गए हैं, श्रेणी क्रम में हो गए हैं, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर आ जाएगा श्रेणी क्रम में वोल्टमीटर की, वोल्टमीटर में मल्टीप्लायर और मापी की कॉइल को संयोजित किया जाता है। समांतर क्रम में अपन एम्पेयर मीटर में करते हैं, श्रेणी समांतर में वाट मीटर में होता है। आगे चलते हैं, बारह नंबर क्वेश्चन जो है वो किस प्रकार का है। दोस्तों क्वेश्चन एक्सप्लेन करने का तरीका यदि पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर आप करें और दोस्तों की भी इसको शेयर ज़रूर करें। क्वेश्चन बारह नंबर क्वेश्चन है, एक वोल्टमीटर का आंतरिक प्रतिरोध सौ ओम है, मीटर 250 वोल्ट का मापन कर सकता है। इसमें 400 वोल्ट मापने हेतु मापी के सीरीज में लगने वाले प्रतिरोध की गणना करनी है। यानी आपको इसको थोड़ा सा ध्यान से समझना है। देखो यहाँ पर अपन को इसको हल करने का एक तरीका है, आर एक्स बराबर आर एम गुणा एन माइनस वन, ये इसका एक फॉर्मूला है जो आप याद रखें। देखो आर एक्स जो है ये होता है मल्टीप्लायर का रेजिस्टेंस, आर एम जो है ये है मीटर का रेजिस्टेंस, एन जो है ये होता है गुणक घटक। देखो इस क्वेश्चन से सीखने को ये मिल रहा है कि वोल्टमीटर की रेंज बढ़ाने के लिए प्रतिरोध को सीरीज क्रम में जोड़ा जाता है और सीरीज में जुड़ने वाला प्रतिरोध जो है वो अपने क्या कहलाता है, मल्टीप्लायर कहलाता है, जिसको अपन ने यहाँ पर आर एक्स से दर्शाया है। अभी इस क्वेश्चन को अपन को इस प्रकार से निकालना है, तो आर एक्स का मान निकालना है यानी मल्टीप्लायर का रेजिस्टेंस निकालना है, सीरीज में लगने वाले प्रतिरोध का मान निकालना है। आर एम देखो आर एम क्या होता है, मीटर का रेजिस्टेंस जो अपन को बता रखा है सौ ओम जो है वो मीटर का रेजिस्टेंस है। एन जो है ये होता है गुणक घटक। गुणक घटक क्या होता है, तो पहले ये एन निकालना होगा अपन को। गुणक घटक होता है कि मीटर से पहले, मीटर से अब कितना वोल्टेज का मापन करना है अपन को, तो मीटर से अब अपन को 400 वोल्टेज का मापन करना है। मीटर पहले कितना वोल्टेज का मापन करता था, तो मीटर से पहले अपन दो सौ पचास वोल्टेज का मापन करते थे। तो ये होता है गुणक घटक, यानी मीटर से अब कितना वोल्टेज मापना है, इसमें भाग लगाएंगे मीटर पहले कितना वोल्टेज का मापन करता था, तो इनको भाग करेंगे तब इसका आंसर आएगा एक पॉइंट छः।
यानी गुणक घटक यानी एन का मान अपने पास आ गया है एक पॉइंट छः। अब उसी सूत्र में रख दीजिए, आर एक्स बराबर आर एम की जगह लिख देंगे मीटर का रेजिस्टेंस की जगह सौ ओम मीटर का रेजिस्टेंस है, एन की जगह अपन एक पॉइंट छः लिखेंगे और माइनस करेंगे वन। माइनस वन कैसे आया है सूत्र के अकॉर्डिंग वीडियो को बेक करके आप देख लीजिए, माइनस वन उसमें अपन ने लिखा है। जब इसको एक पॉइंट छः को माइनस एक कर देंगे तो इसका आंसर तो आ जाएगा जीरो पॉइंट छः। इसको गुणा करना है आपको सौ से, जब सौ को जीरो पॉइंट छः से गुणा करेंगे ना तो इसका राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए साठ ओम। फिर से देख लीजिए कैसे किया है अपन ने। सूत्र है इसका आर एक्स बराबर आर एम गुणा एन माइनस वन, ये इसका फॉर्मूला है। आर एक्स है जो मल्टीप्लायर है, सीरीज में लगने वाला जो प्रतिरोधक है उसका मान कितना होगा, आर एम है मीटर का रेजिस्टेंस, एन जो है ये होता है गुणक घटक और one minus one minus one जो है इसमें फॉर्मूले के अकॉर्डिंग अपन ने लगाया है। अभी देखो सबसे पहले एन यानी गुणक घटक निकालना सीखते हैं। गुणक घटक कैसे निकालेंगे कि मीटर से अब कितना वोल्टेज का मापन करना है, तो अब मीटर से अपन 400 वोल्टेज का मापन करेंगे और मीटर पहले कितना वोल्टेज मापता था तो मीटर से पहले अपन 250 वोल्टेज का मापन करते थे। दोनों को हल करेंगे तो इसका मान आएगा 1.6। तो एन का मान अपने पास आ गया है 1.6। अभी देखो एन की जगह अपन 1.6 रख देंगे, आर एम की जगह मीटर का रेजिस्टेंस रख देंगे 100 ओम है, एन की जगह 1.6 रखेंगे, माइनस वन करेंगे, 1.6 में से 1 माइनस कर देंगे तो इसका मान तो आ जाएगा 0.6। इसको गुणा करना है आपको 100 से, जब 100 को 0.6 से गुणा करेंगे तो राइट आंसर आएगा ऑप्शन ए 60 ओम, वो सीरीज में लगने वाला प्रतिरोध होगा। आगे चलते हैं, तेरह नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी इकाई प्रदीप्ति तीव्रता की नहीं है? प्रदीप्ति तीव्रता ल्यूमिन, ल्यूमिनस इंटेंसिटी की इकाई जो है वो नहीं है। देखो कैंडला जो है वो प्रदीप्ति तीव्रता की इकाई है, ल्यूमन प्रति स्टेरेडियन भी होती है और कैंडल पावर भी होती है। लक्स जो है यहाँ पे प्रदीप्ति तीव्रता की नहीं है, ये प्रदीप्ति की इकाई होती है लक्स। तो यहाँ पे सारे ऑप्शन सही है, जबकि ऑप्शन डी जो है वो सही नहीं है। तो इस क्वेश्चन में नहीं है पूछा गया है, प्रदीप्ति तीव्रता की इकाई नहीं है, तो यहाँ पर लक्स जो है वो प्रदीप्ति तीव्रता की इकाई नहीं है, यह प्रदीप्ति की इकाई होती है। चौदह नंबर क्वेश्चन है, डिस्चार्ज बैटरी के इलेक्ट्रोलाइट का अपेक्षित घनत्व होता है। तो डिस्चार्ज बैटरी का इलेक्ट्रोलाइट का अपेक्षित घनत्व 1.18 से कम होता है, 1.18 से कम होता है, इसलिए इसका राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। 1.20 जो है ये अर्ध चार्ज बैटरी का होता है और 1.25 से 1.28 ये पूर्ण चार्ज बैटरी का इलेक्ट्रोलाइट का अपेक्षित घनत्व होता है। आगे चलते हैं और इस टेस्ट का लास्ट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन है किसी भी तत्व की अंतिम से पहली कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं? अंतिम से पहली कक्षा पूछा गया है। देखो इस प्रकार से यहाँ पे बीच में नाभिक होता है जिसमें न्यूट्रॉन और प्रोटॉन होते हैं, उसके बाद में बाहरी रूप में ये कक्षाएं होती है। तो अंतिम से पहली कक्षा पूछा गया है, यानी अंतिम से छोड़ के पहली कक्षा पूछा गया है। पहली का मतलब नाभिक से जस्ट पहले वाली नहीं है, अंतिम से पहली यानी सेकंड लास्ट कक्षा पूछा गया है। तो सेकंड लास्ट कक्षा के अंदर कुल 18 इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं। यदि अंतिम कक्षा के लिए पूछा जाता तो यहाँ पर फिर ऑप्शन सी आ जाता, 8 इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं, ठीक है ना। तो ये टेस्ट में अपन ने 15 क्वेश्चन डिस्कस किए हैं। एक्सप्लेन करने का तरीका पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें चैनल को। धन्यवाद।